हाय फ्रेंड्स, मैं रितु नागपाल। देखिए एक और जो है आपके लिए कैप लेकर आई हूँ। ये 1898 की कैप है, 1898 में किसी ने बनाई थी, उनके पैटर्न है। देखिएगा इस तरीके से दिखती है ये कैप। ये बेसिकली जो कैप है एक तो बहुत इजी बनती है और ये इसमें जो है ईयर फ्लैप्स है। आप ये देखेंगे, ये देखिएगा इस तरीके से ईयर फ्लैप्स है, तो ये कान को भी ढक लेती है और बहुत आसानी से बहुत जल्दी से बन जाती है। आप ये देखेंगे, देखिए इसका लुक जो है इस तरीके का आ रहा है। तो चलिए फिर आगे देखते हैं किस तरीके से इसे हम बनाएंगे। अब देखिए ये वूल मैंने ओसवाल के निट प्लस वूल ली है, पतली वूल है। आप ये देखेंगे थ्री प्लाई की वूल है। बेसिकली थ्री प्लाई इसलिए ले रही हूँ क्योंकि ये जो मैं बनाने जा रही हूँ उसे हम फोल्ड करेंगे, तो इसलिए मैं इसे ले रही हूँ। अब मैंने इसमें जो है वैसे तो ये 1898 की हैट के नाम से नेट पे आपको मिल जाएगी, वहाँ पे है, ये किसी ने बनाई है क्रिस्टेनिया करके, उनका ये आपको दिखा रही हूँ कि किस तरीके से ये बनती है। ये जो कैप है बेसिकली एयर फ्लैप लेकर है, यानी कि कान के जो वार्मर होता है उसके साथ है। अब कैसे बनेंगे देखिएगा, यहाँ पे मैंने 41 स्टिचेस डाले हैं किसी और कलर से। वो क्यों डाले, क्योंकि हम बाद में इसे खोल के इकट्ठा आपस में जोड़ देंगे। अब यहाँ से हमने पहले जो शुरू करना है, 10 नंबर की सिलाई से बता रही हूँ आपको। ये पहली लाइन तो मैं पूरी जो है, ये जो 41 फंदे हैं उसमें से हमें बीच में जो है 3 फंदे रखने हैं। अब 41 में से आपने 3 निकाल लिए तो 38 होते हैं। अब 38 का आप आधा आधा करोगे, यानी कि 19 इस साइड और 19 उस साइड। तो देखिए ऐसे बनेगा ये। अब यहाँ से ये जो फंदे हैं 1 2 3 4 5 6, 19 फंदे बनाने हैं मैंने। 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16, अब ये पूरी लाइन जो है मैं फ़िलहाल सीधी बनाऊंगी पहली। अब देखिए ये लाइन मैंने पूरी सीधी बनाई है। अब देखिएगा क्या करूंगी, दो लाइंस बताऊंगी, वही आपने दोहराते हुए जाना है। अब यहाँ से मैंने 19 फंदे सीधे बनाने हैं ऐसे, ये देखिए 19 फंदे सीधे बनाए, 3 फंदे उल्टे अपनी तरफ, 1 2 3, आगे धागा आगे और 19 फंदे सीधे। अब यहाँ से देखिएगा ये एक लाइन होगी। अब ये दूसरी लाइन में क्या करना है, 19 फंदे तो आप सीधे बनाएंगे, ये देखिए, उन्नीस फंदे सीधे बनाए। अब ये जो तीन फंदे हैं, ये हमने बिना बुने हुए ऐसे उतारने हैं। ये उतार लिया आपने बिना बुने हुए तीन फंदे जो उस साइड से हमने उल्टे बनाए थे और बाकी हमने नॉर्मल उन्नीस फंदे सीधे जैसे हम बना रहे थे उस तरीके से बनाएँगे। यानी कि ये जो दो लाइंस है, उल्टी साइड में हम उल्टे फंदे उन तीन को बना रहे हैं, सीधी साइड में हम उन तीन को, सेंटर वाले तीन को बिना बुने हुए उतार ले हैं। ये आपने फिलहाल दोहराते हुए जाना है। अब कहाँ तक? देखिए, एक कान से दूसरे कान का आप अपने जो है बैक साइड से जिसके लिए भी बना रहे होंगे मेजरमेंट लेंगे। अगर आपका आठ या नौ इंच आता है तो आपने ये देखिए उल्टी साइड पे हूँ इस समय, उल्टी साइड पे फिर से उन्नीस फंदे सीधे, तीन फंदे उल्टे, उन्नीस फंदे सीधे। अब आपने नापना कैसे है इसे बता देती हूँ। बैक साइड आप एक कान से लेकर दूसरे कान तक नापेंगे। अगर आठ इंच या नौ इंच आता है तो उसका हम हाफ, यानी कि हम बैक के हाफ से शुरू कर रहे हैं इस उसको। तो हमने क्या करना है कि साढ़े चार इंच बनाना है, उसके बाद ईयर फ्लैप इसका बनेगा and then again front part बनेगा। अब देखिए ये आ गया, आप ये देखेंगे, ये है धागा आगे, ये जो तीन फंदे हमने उतारे थे इन्हें आपने उल्टा बनाना है। फिर धागा आगे उन्नीस फंदे सीधे। अब यही आप दोहराते हुए जाएंगे कम से कम साढ़े चार इंच। उसके बाद दिखाती हूँ कि हम ईयर फ्लैप किस तरीके से इसका बनाएंगे। ये देखिए ऐसे आया है। अभी आप ये देखेंगे सेंटर के तीन फंदे हैं इस तरीके से और बाकी सीधे बन रहे हैं। फिलहाल आप इसी चीज़ को अब जो है हम दोहराते हुए जाएंगे। मेजरमेंट पार्ट यही है कि आपने अपना सर की गोलाई नापनी है। बैक के हाफ से शुरू कर रहे हैं तो वहाँ से लेकर जहाँ तक कान शुरू होता है वहाँ तक इसे फ़िलहाल आपने बनाते हुए जाना है।
अब ये जो है तीन इंच इसे हमने बना लिया है।
तीन इंच बनाने के बाद एग्जैक्टली सेम बनाया जैसे आपको बताया। हाँ, तीन इंच बनाने के बाद कैसे करेंगे इसे आपको दिखा देती हूँ। अब हमने जो है ये सेंटर में ये जो तीन फंदे रखे थे इसके इधर और इसके इधर फंदा बढ़ाना है। अब कैसे करेंगे देखिएगा। यहाँ तो हमने ऐसे ही जैसे सीधा बना रहे थे उस तीन फंदों से जस्ट पहले एक फंदे पे रुक जाना है। ये देखिए, ये तीन फंदों से पहले जो एक फंदा आपको दिख रहा है इसे हमने एक के दो करने हैं इस तरीके से। फिर जैसे उतार रहे थे तीन फंदों को, इनको तो हमने उतारना है, इसके भी हमने एक के दो करने हैं। तो आपने ऐसे और फिर ऐसे एक के दो किए। अब उल्टी लाइन जैसे बना रहे थे वैसे ही बनाएंगे। अब फिलहाल ऐसे ही बढ़ाते हुए हर सीधी लाइन में हम जाएंगे।
ये देखिए उल्टी लाइन में सारे फंदे आपने सीधे बनाए और जो तीन सेंटर के फंदे हैं वो हमने उल्टे बनाने हैं ऐसे, फिर सारे फंदे सीधे। अब यही दो लाइंस फिलहाल आप दोहराते हुए जाएंगे, यानी कि सीधे लाइन में आप जहाँ पे बताया है वहीं पे दो फंदे बढ़ाएंगे और उल्टी लाइन इसी तरीके से करते हुए जाएंगे। इस तीन से पहले और इस तीन के बाद आपने बढ़ाते हुए फिलहाल जाना है और उसके बाद बताती हूँ कि हम कैसे इसे करेंगे। फिलहाल कुछ लाइंस हमने ऐसे ही करनी है। अब ये देखिए यहाँ पे मैंने जो है दस फंदे, दस यहाँ से बढ़ाए हैं और दस यहाँ पे बढ़ाए हैं। तो पहले उन्नीस थे, अब यहाँ पे दस बढ़ाए तो ट्वेंटी नाइन फंदे इस साइड है, ट्वेंटी नाइन इस साइड और सेंटर में तीन फंदे हैं। अब हमने कुछ लाइंस यानी कि छः लाइंस जो है नॉर्मल बनानी है, उसमें हमने बढ़ाना नहीं है। तो यहाँ पे जैसे भी ये सीधे फंदे आप बनाते हो उसी तरीके से बनाए हैं और जैसे हम ये उतारते हैं वैसे ही उतारेंगे, जस्ट नॉर्मल छः लाइंस बनाएंगे, उसके बाद हम इसे घटाएंगे। तो चलिए पहले नॉर्मल छः लाइंस हम जैसे बना रहे थे बिना बढ़ाए हुए उसी तरीके से बनाएंगे, यानी कि ये सारे फंदे सीधे और ये तीन फंदे उतरेंगे और उल्टी लाइन में ये तीन फंदे उल्टे बनेंगे और बाकी फंदे सीधे बनेंगे। अब देखिए उल्टी लाइन में जो है ये सारे फंदे सीधे और ये तीन फंदे उल्टे बनेंगे और इसमें जो है ये सारे फंदे फिर से सीधे बनेंगे। इसी तरीके से हम छः लाइन करनी है तो ये हमारी दूसरी लाइन होती है, फिर चार लाइन और ऐसे ही दोहराएंगे। और उसके बाद बताती हूँ आपको कि हम इसे घटाएंगे किस तरीके से, क्योंकि ये इस समय जो है हम ईयर वार्मर, जो ईयर फ्लैप बेसिकली होता है कान को गर्म रखने के लिए, वो बना रहे हैं। ये देखिए हो गया तीन फंदे उल्टे, फिर ये सारे सीधे। ये छह लाइनें इस तरीके से नॉर्मल की है जिसमें मैंने बढ़ाया नहीं है, जस्ट छह लाइनें। अब फिर से अब देखिए जो हमने जैसे बढ़ाया दस फंदे बढ़ाए हैं तो दस फंदे हम घटाएंगे। क्राइटेरिया घटाने का भी वही रहेगा जैसे बढ़ाया है। इस साइड से जस्ट तीन फंदों से पहले दो का एक, तीन फंदों के बाद दो का एक, ऐसे करेंगे हम। और उतने ही दस फंदे यहाँ से घटाएंगे, दस फंदे यहाँ से घटाएंगे, यानी कि जितने फंदे हमारे पास थे फोर्टी वन उतने ही रखेंगे। तो देखिए करेंगे कैसे, ये दो लाइनें बता रही हूँ जस्ट, उसके बाद आप इसे करते हुए जाएंगे। ये तो पहले हम जो तीन फंदे थे उससे पहले दो फंदे तक सीधा बनाएंगे। ये देखिएगा ये तीन फंदे हैं, इससे पहले जो दो उल्टे हैं, जस्ट दो उल्टे, यहाँ पे इन दोनों को आपने इस तरीके से दो का एक करना है ऐसे, ये और ये, ये किया। फिर ये तीन फंदे हम उतारेंगे और इन दो फंदों को आपने दो का एक करना है ऐसे।
देखिए, ये। और फिर सारे फंदे सीधे, उल्टी लाइन जैसे जा रही थी वैसे ही जाएगी। बस इसी तरीके से हमें एक एक फंदा दोनों तरफ घटाते हुए जाना है। जितने फंदे हमने बढ़ाए उतने ही फंदे हम कम करेंगे। उल्टी लाइन वैसे ही जाएगी, ये सारे फंदे सीधे और ये फंदे उल्टे और ये सारे फंदे सीधे। सीधी लाइन में आपने यहाँ पे ही इस तीन से पहले और इस तीन के बाद दो का एक करना है। तो इसी तरीके से करते हुए जाएंगे। दस फंदे इस साइड से घटाएंगे और दस फंदे यहाँ से घटाएंगे। ये देखिएगा, अब ये मैंने इतना लंबा बना लिया, ये यहाँ से यहाँ तक सेवन इंचेस लंबा है। ये आप जनरली अपने जिसके लिए भी बना रहे होंगे उसके कान के बाद का जो पोर्शन होता है और सेकंड कान तक, वहाँ तक आपने इसे नापना है। अब जैसे हमने ये बनाया था ईयर फ्लैप, ये देखेंगे आप, उसी तरीके से यहाँ पे भी हमें बनाना है, एग्जैक्टली सेम करना है। पहले हम बढ़ाएंगे, फिर थोड़ी लाइन सीधी बनाएंगे एंड then उसे जो है घटाएंगे। तो सेम करना है, एक लाइन जस्ट आपको बता देती हूँ, करना आपने सेम है। तो देखिए पहला फंदा इस तरीके से, ये तीन फंदों तक आपने, तीन फंदों से जस्ट एक फंदे तक आपने सीधा बनाना है। ये देखिए ये जो फंदा है ये तीन से पहले, इसका आपने एक के दो करने हैं ऐसे। फिर तीन फंदे आप उतारेंगे बिना बुने हुए, फिर इस फंदे के एक के दो करने हैं। जैसे हमने वहां पे किया क्राइटेरिया सेम रहेगा। आप फिर से सीधे फंदे, उल्टी लाइन जैसे बताई थी वैसे ही। और अब इसे हमें कम से कम जो है करते हुए जाना है। जितना हमने यहाँ बढ़ाया था उतना ही हम यहाँ ही, यहाँ भी उसी तरीके से बढ़ाएंगे। तो दस फंदे वहाँ बढ़ाए थे तो हम यहाँ भी दस फंदे बढ़ाएंगे। फिर जितनी लाइंस वहाँ स्ट्रेट की थी उतनी ही लाइंस यहाँ भी हम स्ट्रेट करेंगे। एग्जैक्टली जो है इसी तरीके से बनाना है। तो आप इसको ही देख के यहाँ पे भी बनाइएगा। और उसके बाद हमें फिर ये इतना नॉर्मल बनाना है जैसे हम बना रहे थे, तीन फंदे जिस तरीके से बना रहे थे ये उस तरीके से ही बनाना है। उसके बाद बताती हूँ आपको कैसे करेंगे। फिलहाल हम अब ये पहले ये बनाएंगे जैसे बताया है, इसे देख लीजिएगा पीछे बैक करके अपने वीडियो को कि ये मैंने कैसे बनाया है। एग्जैक्टली सेम यहाँ पे ये बनेगा और उसके बाद ये नॉर्मल बनेगा जिस तरीके से बताया है। और फिर बताती हूँ आपको कि हम इसे टोपी की शेप कैसे देंगे। अब ये देखिएगा, ये जो है बराबर लंबाई इसकी पूरी हो गई, ये देखेंगे आप इस तरीके से। अब हमें इसे जोड़ना है। अब मैंने यहाँ पे जो आपको वाइट रखवाया था, क्यों रखवाया था ये बता देती हूँ। इसे खोल लेते हैं। अब हम तो आपने वाइट खोलना है, उसमें सारे ग्रे इसमें चढ़ाएंगे और फिर हम इसे जो है सुई के साथ सिल देंगे। देखेंगे आप, आप सुई से भी सिल सकते हैं और सुई से सिलना नहीं भी आपको आए तो आप जो है नॉर्मल दो सिलाइयों से सिल सकते हैं। तो ये देखेंगे इस तरीके से आपने ये जो है वाइट ये खोलना है, देखेंगे आप ऐसे खोलते हुए जाना है। देखिए पूरा आपका खुलेगा इस तरीके से। ये देखिए ये इस तरीके से खुलेगा पूरा, और यहाँ पे जो है आपके फंदे होंगे वो आपने सिलाई पे डालने हैं। देखिए इस तरीके से आपके फंदे होंगे, ये हम सिलाई पे डालते हुए ऐसे जाएंगे इस तरीके से। ये देखेंगे, ये देखिए ये हो गया। फिर ये उठाया ऐसे, इसे खोला आपने, ये ये खोला, ये खोला और ये, ये देखिए ऐसे फंदा निकलेगा, उसे आप इस पे ऐसे ले लीजिएगा इस तरीके से। तो ये सारे एग्जैक्टली जितने फंदे हमने किए थे उतने ही फंदे यहाँ पे जो है आपके पास आ जाएंगे। अब आप इसी तरीके से पहले सारे खोलिएगा। अब ये देखिएगा इस तरीके से सारे फंदे हमने ऐसे डाल लिए हैं। अब हमने इसे इस तरीके से, आप चाहे तो जो है सिलाई से बंद कर सकते हैं, चाहे तो सुई से जो है बंद कर लीजिएगा। पहले इसे हम इसमें डालेंगे क्योंकि उस तरफ है ये धागा मेरा। अभी देखिए इस तरीके से आपने इसमें डाल लिया है ऐसे। अब हमें जो है इसको इस तरीके से ऐसे सिलना है। अब चाहे तो आप उससे सिल लीजिए, क्या बोलते हैं, सुई से, या दोनों से सिलाइयों से भी सिल सकते हैं। मैं सुई से सिलूंगी इसलिए मुझे यहाँ से यहाँ तक इसको लाना पड़ेगा क्योंकि मेरा धागा जो है उस तरफ है, तो मैं इसमें दूसरे सिलाई में इसे डाल लूँगी। देखिए जब आपने ये इस तरीके से इसमें डाल लिया है, अब आपने इसे सिलाई से ऐसे पलट के उल्टी साइड, यानी कि दोनों तरफ सीधी साइड आपस में इस तरीके से रखनी है और हमें एक एक करके इसे बंद करना है और बाद में फिर हम इसे गोलाई में जो है फंदे उठाएंगे, वो मैं आपको बताऊंगी किस तरीके से। पहले हम एक एक फंदा करके ये लेंगे देखिए, और फिर ये लेंगे ऐसे, और इसे आपने बंद कर दिया, ये किया, फिर ये लिया, फिर ये लिया, ऐसे किया और बैक वाला फंदा इसके ऊपर से उतार दिया। अगेन ये, ये ऐसे बैक वाला इसके ऊपर से उतार दिया। सारे फंदे आपने इसी तरीके से पहले जो है बंद करने हैं ऐसे।
ये देखिएगा इस तरीके से यहाँ तक मैं बंद करते हुए आई हूँ। अभी इसे यहीं रखूँगी क्योंकि यहाँ से हमें फिर से फंदे उठाने हैं। अब वैसे तो देखिए मैं सर्कुलर नीडल में बनाऊँगी, बट काफ़ी लोग बोलते हैं कि उनके पास सर्कुलर नीडल नहीं है या उन्हें नहीं आती है, तो किस तरीके से जो है आ, वो दूसरे उससे बना सकते हैं, वो मैं आपको इसमें थोड़ा सा अभी ब्रीफ कर दूंगी। आप ये देखेंगे वैसे तो ये सर्कुलर नीडल है, वैसे तो देखिए ये सर्कुलर नीडल से जो है आसानी से बन जाता है, बट आप लोगों के लिए मैं जो है इस तरीके से चार में उठा के थोड़ा सा आपको दिखा दूंगी कि किस तरीके से आप इसे बना सकते हैं। तो देखिए गले बुनने की सिलाई है, दस नंबर की है, जितनी नीचे मैंने यूज़ की उतनी ही मैं इसमें दस नंबर की गले बुनने की सिलाई जो दोनों तरफ से पॉइंटेड होती है वो ले लूँगी। अब इसमें देखिएगा करूँगी कैसे। और इसका एक चीज़ बता दूं, जो जिसके लिए भी बना रही हूँ उनकी जो सर की गोलाई है वो बाईस इंच, सरकमफ्रेंस जो है बाईस इंच है, ट्वेंटी टू इंचेस है। अब आपने इसे इस तरीके से फोल्ड करना है। अब बाईस इंच है तो ये जो मैंने बनाया है ये जो है आप ये देखेंगे, दिखा देती हूँ आपको कितना है। ये देखिए ये यहाँ से लेकर यहाँ तक दस इंच है, यानी कि ये दस से साढ़े दस इंच है, यानी कि ये इक्कीस इंच के आसपास बना है। वो इसीलिए क्योंकि ये जो हम जब भी ये knitting करते हैं तो खुल जाता है, तो इसलिए थोड़ा सा एक आध इंच या डेढ़ इंच नीचे ही कम ही बनाना चाहिए। अब यहाँ पे ये देखेंगे इस तरीके से आया है। यहाँ पे अब मैंने ये धागा छोड़ा है, साथ में फंदा है। अब यहाँ से हमें फंदे उठाने हैं। अब आपको मैं इसमें इस तरीके की सिलाई में बता रही हूँ, बाकी वैसे मैं सर्कुलर नीडल में इसे बनाऊंगी, दोनों में सेम बनता है। फ़र्क सिर्फ इतना होता है कि इसमें हमें तीन चार सिलाइयों से बनाना पड़ता है और सर्कुलर नीडल गोल बनती है। अब यहाँ से शुरू करूँगी। ये पहला फंदा, जो एक फंदा ऑलरेडी मैंने यहाँ पे छोड़ा हुआ था बंद करते हुए, ये देखेंगे ये है। यहाँ से आपने एग्जैक्टली सेम इसे इस तरीके से लेना है और दोनों में से ऐसे ऐसे करके ये देखिए, ये और बैक साइड दोनों में से इस तरीके से फंदा ले बनाना है। देखिए ये, फिर ये लिया ऐसे। बहुत ज़्यादा मोटा नीचे की तरफ मत लीजिएगा, पतला ही रखिएगा ताकि अच्छे से आ जाए। इस तरीके से अब आपने फंदे उठाते हुए जाना है। पहले कुछ फंदे एक में उठाऊंगी, फिर दूसरे में उठाऊंगी। इस तरीके से करते हुए मैं तीन सिलाई या चार सिलाइयों में उठाऊंगी और एक सिलाई से फिर हम बनाएंगे। ये देखेंगे ये ऐसे ये लिया, ये यानी कि दोनों में से लेना है, ये जो दो है इन दोनों में से आपने इस तरीके से ऐसे लेना है।
ये देखिए, जब आपको लगे कि एक में इतने ही फंदे बहुत है या हो गया तो आपने इस तरीके से दूसरी लेनी है और फिर बिल्कुल साथ में जैसे आप उठा रहे थे उसी तरीके से फंदे उठाते हुए जो है जाना है ऐसे। यानी कि हम अलग-अलग सिलाइयों में इसमें फंदे जो है उठाएंगे। देखिए ये ऐसे, फिर वही करना वही है, उसी तरीके से उठाना है। आप तीन में उठाएंगे आप इस तरीके से और फिर एक से हम बनाएंगे या चार में उठाएंगे, जितने ज़्यादा फंदे होंगे उस हिसाब से तीन या चार में हम उसे डिवाइड कर लेते हैं। अब देखिए इस तरीके से जब आपने फंदे उठा लिए, <clears throat> फंदे तो मैंने सिंगल से उठाए, लेकिन मैं चाह रही हूँ क्योंकि मेरे को ये नीचे का हिस्सा भी आप ये देखेंगे काफ़ी गफ हो गया और ये बहुत पतली वूल है, तो मैं इसे जो है डबल करूँगी यहाँ पे और यहाँ से नॉर्मल जैसे हम बनाते हैं ये तीनों सिलाइयाँ बनाते हुए जाऊंगी। अब फ़र्क देखिए सर्कुलर नीडल और इसमें क्या है कि इसमें आपके तीन में आगे वो एक ही में आता है। वो बनाना थोड़ा सा मेरे को ईजीएस्ट वे लगता है कि उसमें फंदे भी बाहर नहीं निकलते हैं, इसमें कहीं भी अगर ज़्यादा फंदे हो जाए तो बाहर निकल जाते हैं। बाकी बनाने का तरीका उसका भी सेम होता है। तो देखिए यहाँ पे मैंने मार्कर लगा दिया। अब मैं यहाँ से जो है नॉर्मल सीधा सीधा बनाती हुई जाऊंगी। आप चाहे तो इसमें कोई डिज़ाइन भी डाल सकते हैं। ये देखेंगे यहाँ से मैं डबल वूल करूँगी क्योंकि नीचे मुझे मोटा लग रहा है तो मुझे लग रहा है कि ऊपर भी थोड़ा मोटा ही होना चाहिए। तो आपने इस तरीके से देखेंगे आप ऐसे सीधा सीधा बनाते हुए जो है जाना है ऐसे। ये देखें अब इसी तरीके से तीनों सिलाइयों को सीधा सीधा पूरा बनाते हुए जाएंगे जहाँ तक आपका जो है चाहिए, और उसके बाद थोड़ा सा हम एक डेढ़ इंच के आसपास में घटा देते हैं। तो देखिएगा जिसकी भी किसी का सात इंच होता है, किसी का आठ इंच होता है, किसी का सर थोड़ा सा लंबा होता है, वो लंबाई जनरली हम अपने अपने हिसाब से जो है करते हैं। तो देखिए इस तरीके से आपने पहले एक लाइन करनी है, फिर दूसरी, फिर तीसरी सिलाई, ऐसे करते हुए जब तीनों सिलाई हो जाती है तो एक लाइन होती है, लेकिन बनाना आपने इस तरीके से सीधा सीधा ही है। ये देखिए ये अब ये देखेंगे इस तरीके से। अब इसमें जो है मैं अब ये बता दूं आपको कि अगर मैं डबल वूल से बनाती हूँ तो मैं इसमें फंदे जो है वन हंड्रेड सिक्स के आसपास रखूंगी, और अगर मैं सिंगल वूल से बनाऊंगी तो एक सौ अठारह या एक सौ बीस फंदों के आसपास जो है इसमें फंदे रखूंगी। तो चलिए अभी हम सीधा सीधा इस तरीके से बनाते हुए ऊपर तक चले जाते हैं जहाँ तक चाहिए, और उसके बाद बताती हूँ हम इसके गटाई कैसे करेंगे।
अब आप ये देखिए, मैंने जो है सीधा सीधा बनाती हुई गई हूँ तो यहाँ इस समय 9 सेंटीमीटर मैंने बना लिया है, यानी कि साढ़े तीन इंच, थ्री पॉइंट फाइव इंच बना लिया है। अब इसकी जो है, जो उन्होंने गटाई बताई है वो ही आपको बता रही हूँ कि किस तरीके से गटाई करनी है। अब ये मेरा स्टार्टिंग पॉइंट है, तो देखिए कैसे करूँगी मैं इसे। अब दो लाइंस आपको बताती हूँ कि किस तरीके से आप करेंगे, तो आपने फिर उसी तरीके से इसे करते हुए जाना है। अब यहाँ से स्टार्टिंग है तो दस फंदे बनाऊंगी, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ और ये दस। ये बनाया आपने दस फंदे। इसके बाद इन दो को आपने दो का एक करना है ऐसे। अब अगेन फिर दस फंदे बनाऊंगी, फिर दो का एक करूंगी। ये आपने पूरी लाइन ऐसे ही करनी है। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ और ये दस। ये दस बनाए, अगेन दो का एक, फिर दस लाइन, दस फंदे और फिर दो का एक। इस तरीके से यहाँ तक पूरी आप लाइन ऐसे ही करते हुए जाएंगे इसे। अब देखिए लास्ट में आ गई हूँ मैं, आपको बता दूँ मेरे पास जो है वन ट्वेंटी फंदे थे। वैसे हर एक के फंदे अलग होंगे तो उस हिसाब से आप इसे जो है अपने हिसाब से वैसे तो करेंगे एडजस्ट, लेकिन आ, मेरे पास एक सौ बीस फंदे हैं तो एक फंदा मेरा देखेंगे आप यहाँ पे एक्स्ट्रा हो रहा है। ये मेरे जो है आ, दो, दो, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ बन गए। नौ बनाने के बाद अगर मैं ये दस बनाती हूँ और दो का एक करती हूँ तो एक फंदा मेरे पास एक्स्ट्रा है। तो मैं क्या करूँगी, एक फंदा घटाने के लिए मैं इन को यहीं पे एक फंदा वो घटा दूंगी। ये आपका दो का एक किया तो ये मेरे दस फंदे हो गए और ये लास्ट आया आप ये देखेंगे तो यहाँ पे ये दो का एक हो जाएंगे, यानी कि आपकी जो लाइन आएगी वो बहुत एग्जैक्ट बराबर आएगी जो हमारी लाइन चढ़ती है। अब फिर से देखिए यहाँ से स्टार्टिंग पॉइंट है तो यहाँ हमने दस किया था, फिर दो का एक किया था, करते करते लास्ट तक आई हूँ। एक फंदा एक्स्ट्रा था तो मैंने यहाँ पे एडजस्ट कर लिया। तो इस तरीके से आप अपने फंदे एडजस्ट थोड़ा सा एक दो फंदे कर सकते हैं। अब देखिए दूसरी लाइन क्या है, अब पहले आठ दस बनाए थे फिर किया था, अब फिर से यहाँ से स्टार्टिंग पॉइंट है आपका एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और नौ। नौ बना लिया आपने। अब ये जो है यहाँ पे इन दो को दो का एक करना है, यानी कि पहले दस बनाए थे फिर दो का एक किया, अब नौ बनाए फिर दो का एक करेंगे ऐसे। अब इसी तरीके से हम करते हुए पूरी लाइन जाएंगे। अगली लाइन में आठ फंदे होंगे फिर दो का एक, उसकी अगली में सात फंदे होंगे फिर दो का एक, इस तरीके से पूरा हम इसे करते हुए जाएंगे। तो यहाँ से देखिएगा आप, ये जो है एक, फिर से वही दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, ये नौ किए, एग्जैक्ट वहाँ पे पहुँचे जहाँ पे हमारा ये वाले फंदे पे दो का एक किया था, तो नौ के बाद दो का एक। अब पूरी लाइन ऐसे कीजिएगा, अगली लाइन में आठ फंदों के बाद, उसकी अगली में सात के बाद। अब आप इसको जो है अगर सर्कुलर नीडल पे है, क्योंकि मेरी सर्कुलर नीडल पे है, तो आपने जो है गले बुनने वाली सिलाई में डालना है, क्योंकि ये थोड़ा जो है अब कम फंदे होते जाएंगे तो इसमें आपको शायद मुश्किल हो बनाना, या फिर अगर आपके पास 40 सेंटीमीटर के सर्कुलर नीडल है तो उसमें आराम से बन जाएगा, तो आप इसमें भी इसे फिर लेकर बना सकते हैं। तो अब इसी तरीके से मैं हर लाइन में एक एक फंदे कम करते हुए, मतलब पहले दस फंदे के बाद दो का एक किया, फिर अब नौ के बाद कर रही हूँ, फिर आठ के बाद करूँगी, सात के बाद छः, पाँच, चार, तीन, इस तरीके से दो करते हुए मैं इसे जाऊँगी। अब अब ये देखिएगा यहाँ पे आ गई हूँ। अब जस्ट हमने पूरे में दो का एक किया है, अभी तक हमने एक लास्ट एक था। अब ये पूरे जितने बचे हैं आपके, यानी कि एक फंदे तक किया था, अब ये दो का एक आपने करना है इस तरीके से देखेंगे। और इसके बाद इन्हें हम जो है सुई से धागे में डाल के कर देंगे। देखिए ये किया आपने, सारे फंदे दो का एक होते हुए जाएंगे। ये देखिए हो गया। अब इन्हें हमने सुई से इसमें डाल के बंद कर देना है। तो थोड़ा सा धागा उस हिसाब से लंबा लीजिएगा, हल्का सा, बहुत ज़्यादा नहीं। ये देखें ऐसे ये लिया। अब यहाँ से आपने इसे सुई में ऐसे डालना है। देखिए ये ये देखिएगा इस तरीके से आया। जस्ट इसे खींच लीजिए, ऐसे बंद हो गया। वापस एक बार डाल के इसे बंद कीजिएगा थोड़ा सा टाइटली, और यहीं पे आपने इसे अंदर डाल के बंद कर देना है। तो ये देखिएगा इस तरीके से ये जो कैप है आपकी ऐसे तैयार होगी। बहुत ही अच्छी सी कैप है विद ईयर फ्लैप। ये देखिएगा जो कान के लिए वार्मर होता है उसके साथ ये आपकी ऐसे बहुत आसानी से और बहुत जल्दी से तैयार हो जाती है। तो चलिए फिर बनाइए और शेयर ज़रूर कीजिएगा सबके साथ। Thank you.